चलो भी जल्दी करो नहीं तो हम लग रेस के लिए लेख हो जाएंगे तुम तयार हो मैं तो अपना काम अच्छा कर रहा हूं अच्छी बात है चलो चलते हैं मैं बस इसे थोड़ा सा टाइट कर रहा हूं पर हमारे पास टाइम नहीं है मेरी बेहन ने हिम्मत दिखाए रेसिं नहीं नहीं यह हमारे लिए है रोकी रुका भी यह चलो चलते हैं रोकी कहा है वो यहां नहीं है चलो तुम्हें जोड़ से नहीं खिचना चाहिए था मैंने तो आराम से खिचा था लगता इसे सही से फिट नहीं किया गया था अब हम बाहर के से जाएंगे पीछे हो जाओ वाव यह कुछ अजीब है रास्ते से हटो इमर्जेंसी है किस तरीके का इमर्जेंसी कुछ हिस्सा गिर गया है हमें उसे जोड़ना है अगर कुछ गिर गया हो तो हम लग इमर्जेंसी फिक्स इंटीम है साथ इसे हटो तुम्हें क्या लगता है स्ट्रिंग इलास्टिक बैंड सेफटी पिन हमारे पास टाइम नहीं है स्टिकी टेप का इस्तेमाल करना होगा अब मैं तुम्हें पकड़े लूगा जूसी जूसी मुझे पकड़ना ही होगा किसी भी तरह किसी भी तरह बिल्कुल हिलना मत हड़ी कुछ अंदिया बिल्कुल नहीं सुन्ति सचते आजीब है यह क्या हो रहा है औहो मुझे लगता है कि पेपर क्लिप की जरुरत है नहीं हैर बैंड या एक च्विंगम चीक है जल्दी करो यह पानी ठंडा हो रहा है समय नहीं है देखो जल्दी से बांदो जल्दी अच्छा वो स्ट्रिंग का आखरी हिस्सा है अस्टिकी टेबिक खतम हो चुका है तो टेबिल को फिक्स कर देते हैं इससे पहले की गीरे अब मेरा क्या होगा पानी ठंडा हो रहा है अब अब हम लोग क्या करेंगे स्ट्रिंग को खतम हो चुका है और टेब भी हमें च्विंगम से काम चलाना होगा क्या तुम वही सोच रहा हो जो मैं सोच रही हूँ मैं हमेशा वही सोचता हूँ क्य। क्या को जो ही अट करेंगे सिस्टाव क्या ईस हो लोग प्रेट क्या क्या मैं लोगा प्लाना क्या जिए वो मेरे बिना कुछ नहीं कर सकते हैं तुमें सही से करना होगा हमारे पास टाइम नहीं है हमें बहुत सारी चीज़े को ठीक करना है वो जूमर बादडब तरवाजे का हैंडल इसे जल्दी करना होगा नहीं सही से किया गया तो यह फिर से टूट जाएगा सही का जैसे हमारी गाड़ी का पाईया निकल गया था पानी ठंडा हो रहा है हम लोग आ रहे मुझे पता है यह टेबल पिक्स हो जाएगा थोड़ा समय लगेगा और जो हम बता रहे हैं उससे यह कभी नहीं गिरेगा तड़ो यह तो हो गया अच्छी तरह से फिक्स हो गया तैंक्यू दोस्त अब क्या करना है यह जूमर हो गया जल्दी सोफा फिक्स करना है नहीं रुको पहले में शियोर होती हो कि फिक्स हुआ उसके बाद जाकर उसको फिक्स करें यह यह लगता है और कुछ फिक्स नहीं करना गर में रहना बहुत अच्छा लगता है अगर सारी चीज़ें सही जगह पर फिक्स होती है तो ऐसे घर में रहना कितना अच्छा लगता है जहां हट्टियां अस्मान से गिरती हो मुझे लगता है हम लोग रेस के लिए लेट हो चुके हैं बहुत ही विकार है अगर हम इसे अच्छे से फिक्स कर देते हैं तो हम लग ताइम से रेस पे जा सकते हैं हां रॉकी स्पैनर कहा है कर दो हम लग हम लगा है